कर चुके हैं पिछली पार्ट में, एक्चुअली मैं पिछले सेट में करा था, सातवें सेट में, तो बबल सॉर्ट भी आया था और उसमें कितने स्वैप हुए थे ये पूछा गया था। हमने हमने जाना था कि बबल सॉर्ट जो है एडजेकेंट पे काम करती है, और अगर आपको सॉर्टिंग नहीं आती तो मेरी आप डाप प्ले लिस्ट में जाकर मेरे चैनल पर आप उसे देख सकते हो। तो चलिए यहाँ पर करते हैं कि कितनी होगी, चलिए करते हैं, इसको कर लेते हैं ऊपर, टू फाइव वन थ्री फोर, तो कितने स्वैप होंगे चलिए चेक करते हैं। ठीक है, सबसे पहले दो के पाँच छोटा है, सही है, पाँच के एक से छोटा है, नहीं, पाँच एक से छोटा नहीं है, तो एक और पाँच स्वैप हो जाएगा। और जैसे कि हमें मालूम है हर एक आई इक्वल टू जीरो के लिए सबसे बड़ी वैल्यू जो है वो कहाँ पहुँच जाएगी, अपनी करेक्ट लोकेशन पर पहुँच जाएगी। ठीक है, क्या पाँच तीन से छोटा है, नहीं, पाँच तीन से छोटा नहीं है, तो तीन पाँच चार दो एक, उसके बाद पाँच के चार से छोटा है, नहीं, तो एक और स्वैप हो जाएगा, चार पाँच तीन एक दो, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद क्या दो एक से छोटा है, नहीं, दो एक से छोटा नहीं है, तो एक दो तीन चार और पाँच, तो कितने स्वैप हुए आपके टोटल इसको सॉर्ट करने के लिए आपको हुए टोटल चार, टोटल चार स्वैप, तो option four is the right answer. Digital circuit can can be made by the repeated use of NAND gate और नॉर गेट। तो यूनिवर्सल गेट का इस्तेमाल कर कर हम कोई सा भी गेट बना सकते हैं। The compiler identify a virtual function to be pure if it is equal to zero. अगर कोई भी फंक्शन आपको प्योर, आपको प्योर बनाना है तो उसके लिए ज़रूरी है कि जैसे कोई भी फंक्शन, जैसे मैं बात करूँ इसकी है वॉइड, इसे आपको कंपाइलर को बताना है कि ये एक प्योर है, तो कैसे कैसे करेंगे, जैसे मैं इसे बनाता हूँ, मेरा इस फंक्शन का नाम है ऐड, ठीक है, और ये मैंने कर दी इसकी डिक्लेरेशन, और इसके यहाँ पर अगर मैं इज इक्वल टू जीरो लिख दूँ, ठीक है, ये गलत है ना, ये ये इज इक्वल टू जीरो, और तो कंपाइलर समझ जाएगा कि ये एक प्योर वर्चुअल फंक्शन है, ठीक है। In order to simplify the null value confusion in the rank function, we can specify uh, either null or null, either null last or null first, uh, null last or null first. Open source means something that available for public use, enhancement, modification. ठीक है, ओपन सोर्स जैसे कोई भी सॉफ्टवेयर अगर आपके पास, जैसे गूगल क्रोम है, इसके एग्जांपल लेते हैं, तो गूगल क्रोम जो है पब्लिकली कोई भी इस्तेमाल कर सकता है, है ना, कोई सी विंडोज़ हो उसके लिए इस्तेमाल कर सकता है। दूसरा इनहेंसमेंट भी कर सकते हो आप, एक्सटेंशन लगाकर मॉडिफाई भी कर सकते हो। इनमें से कौन सा ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कि बहुत वाइडली इस्तेमाल हो रहा है लेकिन वो ओपन सोर्स नहीं है, तो वह है आपका इंटरनेट एक्सप्लोरर। इंटरनेट एक्सप्लोरर जो कि करंटली हम इस्तेमाल भी कर रहे हैं, तो वो जो है आप अलग से डाउनलोड नहीं कर सकते हो, वो विंडोज़ के साथ आता है, ठीक है।
A command that lets you change one or more field in a record is modify. Modify is the command which uh, uh, though you, you can change uh, one or more field in a record. Modify ना, यहाँ पर गलत है ये, none of this, ये एक सही आंसर नहीं है। Modify is the right answer. Which of the following is not a developer privilege? इनमें से कौन सा है जो डेवलपर का प्रिविलेज नहीं होता है, यानी उसका काम नहीं होता है, वो है क्रिएट यूजर। तो सीक्वेंस भी डेवलपर ही बनाता है, व्यू भी और टेबल भी, लेकिन यूजर बनाना डेवलपर का काम नहीं होता है। सी प्लस प्लस की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से किस ऑपरेटर की जो प्रेसिडेंस है वो सबसे कम है? तो सबसे कम देखने के लिए सबसे ज़्यादा किसकी ये देखते हैं हमेशा, पोस्ट फिक्स हो या इनफिक्स हो, पोस्ट सॉरी पोस्ट डिक्रीमेंट हो या इंक्रीमेंट हो, कोई से भी ऑपरेटर हो, इसकी सबसे हाई होती है। सबसे हाई किसकी होगी? इसकी, तो नंबर वन। और आपकी ध्यान रखना यह है नॉट रिलेटिव ऑपरेटर है, तो रिलेटिव रिलेटिव ऑपरेटर जो होता है करीब करीब मॉड और डॉम के मॉडुलस और मॉडुलस किस और मॉडुलस हो गया आपका, डिवाइड हो गया, मल्टीप्लिकेशन हो गया, जो कि एक जैसी होती है, उसका प्लस फिर माइनस, उसके नीचे होता है नेगेटिव और निगेशन और इज इक्वल टू। तो इसकी प्रायोरिटी हो जाएगी टू। और अब लॉजिकल और लॉजिकल एंड में से किसकी होगी? तो जब भी कोई भी दो स्टेटमेंट मेरे पास आ जाएंगे, ए मेरे पास ये है एंड, ठीक है, ये है एंड और ये है बी और ये है सी, तो इसमें जो प्रायोरिटी हाई हो जाएगी वो हो जाएगी एंड ऑपरेटर की, क्योंकि एंड ऑपरेटर हम इसे सही करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर एंड ऑपरेटर इसकी वैल्यू जीरो है तो बाकी को चेक करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बाकी चाहे जीरो हो चाहे वन हो, अगर ये जीरो है तो सबके सब जीरो हो जाएंगे। तो हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी हुई? हाईएस्ट प्रायोरिटी हुई एंड ऑपरेटर की, उसके बाद हुई फोर इसकी और लॉजिकल और ऑपरेटर की। तो सबसे कम किसकी हुई? लॉजिकल और की। अगर मुझे इस एक्सप्रेशन को मिनिमाइज करना है तो क्या आंसर आएगा? तो इसको करने के काफ़ी तरीके हैं, आप कॉमन भी ले सकते हो और दूसरा आप इसे के मैप भी बना सकते, के मैप से भी कर सकते हो। तो चलिए इसे करते हैं किससे? के मैप से। के मैप से करते हैं। ये गलत कर दिया ना मैंने, let me pause. ये मैंने के मैप ड्रॉ कर लिया है। अब चलिए पहला है हमारे पास सारे के सारे जीरो, यानी ये भी वन, इसको दूसरे साइन से कर लेते हैं, यानी कितना वन। उसके बाद ये है जीरो वन जीरो, तो जीरो वन जीरो कहाँ पर है? जीरो वन जीरो। उसके बाद है one zero double one, zero double one, उसके बाद है one one zero, double one zero, तो एक हो गया ये, ठीक है। अब तो पेयर बना लेते हैं, एक पेयर बन जाएगा आपका इसका, ठीक है। तो इसका क्या पेयर बनेगा? ये बनेगा ए निगेट बी प्लस फिर एक बन जाएगा ये, तो इसको क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा बी सी निगेट प्लस, ठीक है, तो एक हो जाएगा, एक तो ये और एक ये पेयर बन जाएगा। तो इसको क्या बनेगा, इसको मैं लिखूंगा ए निगेट और ये हो जाएगा सी निगेट, ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा राइट आंसर, ठीक है। Which of, which of the following is not true about single row subquery? Single row subquery ध्यान रखना हमेशा इन, जो आपका इनर, इनर सिलेक्ट है वही जो है स-, आपकी क्वेरी रिटर्न करेगा, है ना, जो, आ, जो, जो ही वही आपका रिटर्न एक रो रिटर्न करेगा, बल्कि जो outer select, outer select statement है वो, आ, रिटर्न रो रिटर्न नहीं करता है। चार बिट का पैरेलल एडिशन ध्यान रखना, चाहे कितना भी बिट का एडिशन हो, चाहे चार बिट का हो, तीन बिट का हो, पंद्रह बिट का हो, दस बिट का हो, हमेशा हाफ एडर एक ही चाहिए होगा। अब यहाँ पे चार बिट का है तो हाफ एडर कितने चाहिए, एक चाहिए, और जितने, जितनी बिट बच गई, तीन बिट बच गई तो इसका मतलब तीन फुल एडर। अगर यहाँ पर होता ये पूछता है कि पन-, सोलह बिट का एडिशन करना है तो बताइए कितने हा-, कितने हाफ एडर चाहिए और कितने फुल एडर होते हैं। इस केस में एक चाहिए होता है हाफ एडर और पंद्रह चाहिए होते हैं कितने फुल एडर, ये भी ध्यान रखना। Which of the following system program foregoes the production of the object code to generate obsolete machine code and load it into the physical main storage location from which it will be executed immediately upon completion of the assembly? It is again repetitive question. Uh, it is the definition of load and go assembler. अब इसको भी हमें क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है, तो अगेन के मैप से भी कर सकते हैं और इसे सिंप्लीफाई भी कर सकते हो। तो चलिए सिंप्लीफाई करते हैं। इसे क्या लिख सकता हूँ, इसे लिख सकता हूँ ए नोट बी नोट, इसको लिख सकता हूँ सी नोट ठीक है, सी नोट डी नोट और ई नोट, और इसे क्या लिख सकता हूँ ए नोट और बी नोट, ठीक है। उसके बाद इसको अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं। मल्टीप्लाई क्या करें, ए नोट बी नोट हम सबसे कॉमन ले लेते हैं, है ना, दोनों तरफ है तो कॉमन ले लिया, तो अंदर कितना बचा C naught D naught E naught plus one, ठीक है। तो one plus something one identity properties, तो फाइनल क्या बचेगा आपके पास, हमारे पास बचेगा A negate B negate, तो it is a right answer, ठीक है। Geostationary satellites, again repetitive question, are placed onto the fix point. जैसे ये हमारे पास कोई अर्थ है तो यहाँ पर आपकी सैटेलाइट लग जाएगी और ये इसी के चक्कर काटेंगे, ये फिक्स पॉइंट पर लग जाती है, ठीक है। इसके क्या बोलते हैं geostationary satellite. The degree of multi programming, किसी भी कंप्यूटर में कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो उसकी, उसकी डिग्री कितनी है ये डिपेंड करेगा कि वो कितनी, कितनी प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर सकता है। लेकिन ध्यान इस बात का रखना, वो अगर सिंगल, सिंगल प्रोसेसर है, अगर सिंगल प्रोसेसर है तो, अ, ये आपका एग्जीक्यूशन वाला है, एग्जीक्यूशन वाला फेस है, सिंगल प्रोसेसर है तो एक वक्त पर एक ही प्रोसेस एग्जीक्यूट होगी। और ये आपकी रेडी में, ये आपका रेडी है तो रेडी में कितनी होगी, यही, यही आपका मल्टी प्रोग्रामिंग की डिग्री, अ, तय करेगा। यानी, अ, आपकी जो रैम है, रैंडम एक्सेस मेमोरी है, उसमें एक वक्त पर कितनी प्रोसेस है, यही डिग्री ऑफ मल्टी प्रोग्रामिंग होगी, ठीक है। और डिपेंड करेगा रैम के साइज पर, और मल्टी प्रोसेसर होगा तभी, अगर मल्टी सॉरी, सॉरी अगर सिंगल प्रोसेसर होगा या यूनी प्रोसेसर होगा तभी। अब यहाँ पर, अ, यानी अगर मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम की डिग्री अगर आपको चेक करनी है तो आपको देखना पड़ेगा कि आपकी एक वक्त पर एग्जीक्यूट तो जाहिर सी बात है एक ही प्रोसेस होगी, लेकिन रैम के अंदर कितनी प्रोसेस एक वक्त पर रह सकती है, ठीक है। आपने यहाँ पे टेबल जनरेट कर दी, ठीक है। ये टेबल जनरेट है, टेबल में क्या है ध्यान रखना, एम्प्लॉय आईडी जो कि नल नहीं होगी, यानी नल नहीं होने का मतलब क्या है, इसका मतलब इसकी आईडी मुझे टेबल में डाटा इंसर्शन करता हुआ देनी ही देनी होगी, क्योंकि ये नॉट नल है, इसे आप खाली नहीं छोड़ सकते। उसका अगला है एम्प्लॉय का नाम, इसमें कोई वैलिडेशन नहीं है। उसके बाद है डिपार्टमेंट, इसमें भी कोई वैलिडेशन नहीं है। उसके बाद है सैलरी, सैलरी यूनिक बोली है, लेकिन यूनिक कैन बी नल है ना, यूनिक की कैन बी नल, तो ये एक नल हो सकती है, ठीक है। तो सबसे पहले आप डाटा स्टोर कर रहा है कितना, एक हज़ार बाई एक हज़ार दो, ठीक है। ये एम्प्लॉय की आईडी है। फिर इसका नाम है रोज़, उसका डिपार्टमेंट है Computer Science, उसके बाद इसने जो, अ, सैलरी है वो कितनी है, दस हज़ार, ठीक है। उसके बाद एम्प्लॉय की आईडी कितनी है, वन थाउजेंड सिक्स। उसके बाद इसका नाम क्या है, टेड, और डिपार्टमेंट कौन सा है, फाइनेंस। यूनिक की है तो इसे हम नल छोड़ सकते हैं, नो प्रॉब्लम, ठीक है। ये नॉट नल नहीं है तो इसे हम नल छोड़ सकते हैं, ठीक। उसके बाद है वन जीरो और जीरो टू। आप बताइए एरर देगा नहीं देगा? नहीं, एरर नहीं देगा क्योंकि it is not a unique key, unique key नहीं है तो ये एरर नहीं देगा। तो उसका नाम क्या है, नाम है रीता, और डिपार्टमेंट कौन सा है, सेल्स, और सैलरी कितनी है, और सैलरी है इसकी ट्वेंटी थाउजेंड। तो सक्सेसफुली सारे ही अब सारे आपके इंसर्ट हो गए, that means all statement are executed.
ठीक है, मुझे लगता है यही होगा। अगर गलत हुआ तो आप एग्जीक्यूट कर कर एसक्यूएल क्वेरी मुझे अपडेट जरूर कर दीजिएगा। What will happen if two thread of same priority are called to be processed simultaneously? Thread के क्वेश्चन हमेशा आ, ये डिपेंडेंट होते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम पर कि ऑपरेटिंग सिस्टम में कौन सी प्रोसेस, कौन सी शेड्यूलिंग एल्गोरिथम लगाई गई है। इसका डायरेक्ट थ्रेड की आप कोई भी डायरेक्ट आंसर नहीं दे सकते हो, ठीक है। थ्रेड से रिलेटेड अगर कभी आउटपुट पूछा जाए, जैसे कि प्रीवियस सेट में पूछा गया था थ्रेड से रिलेटेड आउटपुट, तो ध्यान रखना कि आप सीधा सीधा आउटपुट नहीं बता सकते। कौन सी थ्रेड पहले एग्जीक्यूट होगी ये डिपेंड करेगा ऑपरेटिंग सिस्टम में कौन सी प्रो, कौन सी एल्गोरिथम लगाई गई है, ठीक है। ये एल्गोरिथम पर डिपेंड करेगा, इसका डायरेक्ट आप आंसर नहीं दे सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है वाई मैक्स। वाई मैक्स क्या है? WiMAX is a orthogonal frequency division multiplexing, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने ओवरव्यू देखा है जितने भी PGT, CS, army public school के क्वेश्चंस आए थे, और यही बहुत ज़रूरी है केंद्रीय विद्यालय के लिए भी, चाहे वो दिल्ली के लिए इस्तेमाल की जाएंगे, चाहे किसी भी स्टेट बोर्ड के लिए। अगर आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हो इन फील्ड सीएस के लिए, तो ये सभी क्वेश्चंस आपकी हेल्प करेंगे काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। अब हम अगली वीडियो हम बनाएंगे पार्ट ए पर, पार्ट ए के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे क्योंकि सत्रह नवंबर को उसका पेपर है।